इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत दर्द और सूजन को दूर करने के लिए किया जाता है। इस प्रकार यह रूमिटॉइड अर्थराइटिस, एंकिलोजिंग स्पॉंडिलाइटिस और ऑस्टियो ऑथराइटिस जैसी समस्याओं में दर्द और सूजन को प्रभावी धंग से कम करता है। लिफडोल एसपी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार ही लिया जाना चाहिए। पेट को बचाने के लिए भोजन या दूद के साथ लेना चाहिए। दवा को नियमित रूप से सही समय पर लेने से इसकी प्रभावकारिता ब अगर आप इस दवा को दीर कालिक उपचार के लिए ले रहे हैं तो आपका डॉक्टर नियमित रूप से अपने किड्नी फंक्शन, लिवर फंक्शन और रक्ट के घटकों की निगरानी कर सकता है। दीर कालिक उप्योग से पेट में रक्तसराव और किड्नी की समस्याएं जैसी गंभीर जटिलताएं हो सकती हैं। गर भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को लिव डोल एस पी टैबलेट लेने की सलाह नहीं दी जाती। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक कर और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।